मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा महशूस होता है, कि आप सुजाता भट का नाम सुने होगे, और सुजाता भट most sensitive poet, बहुत sensitive poet थी, कवित्री थी, इसके द्वारा, यानि इसके द्वारा जो भी poem लिखा गया, वो direct समाज के लोगों के दिल को चुपता है, और दिल की सुजाता भट wrote a poem, beautiful poem, as a voice of the unwanted girl, unwanted girl, मतलब अब आप जानी रहें, कि समाज में, हर लगों के इच्छा है, क्वाइस है, क्या क्वाइस है, कि हमें बेटा पैदा, हमें बेटा चाहिए, लेकिन उस जगह पे बेटी आजाती है, तो अंचाही, यानि unwanted हो गई ना, आपकी तो इ लेकिन उस जगह पे बेटी का समाजार मिल रहा है, तो वो unwanted होगी, लेकिन उस unwanted को आप करते क्या है, उसके साथ होता क्या है, उसे आप अगर ये पता चल गया है, डॉक्टर के माद्धन से, कि ये लड़की है, तो इस लड़की को आप इस दुनिया से दफा कर देते हैं, इ उसके भी तो आवाज है, वो तो आपके creation नहीं है, उसने तो कोई शिकायत नहीं किया, उसने तो कोई पैर भी नहीं किया, लेकिन ना शिकायत किया, ना प्रशंसा किया, ना उसे नफरत है, बस सिर्फ इस बात की, बात इतनी है, कि वो एक लरकी है, वो भी unwanted है, क्योंकि पता चला आपको ये जूज मिला, ये खबर मिला कि लर्गी है, तो अब ऐसे पता चला, डॉक्टर साहब से ये जानकारी मिली और आप उसके बरवादी के लिए तयार हो जाते हैं, इसके लिए सिर्फ एक दोसी नहीं है, सिर्फ मा दोसी नहीं है, मा और पिताजी दोनों दोस इस जीस को भी देख लेते हैं और unwanted girl का क्या शिकायत है क्या उसका शवाल है इस बात को क्या question है वो भी देख लेते हैं तो day students अगर आप इस चैनल को लाइक नहीं किये हैं सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो लाइक सब्सक्राइब जरू करते हैं मेरी वीडियो और ऐसा ही sensitive इस बाइश ओप अन्गॉंटेट गर्ण आट फस्ट बिफोर वेंग तो दैट पोई वी बस्टिस्कस अबाउट सुजाता भट लिटिल बिट यो नो अबाउट सुजाता भट विकास सुजाता भट क्यों में लीखी वो एक लड़की थी इसी में लड़की के पीरा को समझ नहीं थी और यह जो गैप है ना आज जो सुसाइटी में गैप है यह जो जेंडर की जो प्रॉब्लिम है सिक्स रेशियो में जो अंतर है लड़कीयों का शंखियां बहुत कम हो गया लड़कों का शंखियां बहुत अधिक हो गया तो यह जो रेशियो है यह जो गैप है यह यह क्यों हुआ उसके लिए क्या कॉम जिवेदान है इसी बात को देखेंगे तो सुजाता भट को thank you for this poem कि आज यह समाज की जो burning issue है उस पे इनों ने यह कविता लिखी है तो आज देख लेते हैं सुजाता भट को सुजाता भट is one of the finest living poets देखें इसमें word है living living poets है living का मतलब हो in this poem she has voiced her concern about the gender-based sex ratio की जो problems है issue है उस पे यह बात की है in our society girls are treated as inferior to the boys in the comparison of boys लड़कों के तुल नहीं लडकियों से हम लोग वैसे वेवहार नहीं करते one 0 to say 215 मानते हैं उसे inferior समझते हैं तो लड़कों को जएदे जबू दिए उसमाज में महत कम दे templates कि लड़कों का ज्याठा देते हैं इसलिए वंग मोर्ड में लड़के आपको है, unwanted mode में लड़की आप, यानि कि लड़की unwanted होगी, अब उसी हवास को आप देखी, कितनी बार्बिक चीज़ है, अब यह कह रहे हैं, अगर घर में लड़की पैदा होगी, तो यह दुरहागी हो जाता है, घर के लोग मायूस हो जाते हैं, खुशी होने के वज़ाई मायूस हो जाते हैं, या unwanted जो चीज़ है न, इसे unwanted आपके बनाया है, God does not create such kind of thing, you create and you are going to create such kind of atmosphere in your family or in the society, what happens with the life of girls, what happens with the life of boys, लड़कों के साथ क्या होता है, लड़कों के साथ क्या होता है, let you see and find out the circumstance happening with the girl's baby, लड़कियों के साथ क्या हो रहा है समाज में, let you think over that, आपकों उस पे सोच रहा हैं कि लड़कों के साथ क्या हो रहा है, ये विस फ्याजियों ने हैं दुरुखा किता है, नहीं, the technique that helps to determine the sex of the unborn child is used against the girl child, ये सिफ लड़कियों का समचार मिलते ही, ये सब चीज़ और दिवाल आने लगता है, if the expected baby is a girl, it is destroyed, अगर पता चलता है कि लड़की है, तो हम लोग उसके destroyed ये उसके बढ़वादी के बाड़े में सोचना सूरू कर देते हैं, that is why the difference between numbers of boys and girls is increasing divided हैं दिस उसेंग, समाज में लड़की और लड़कीओं का चो रेशियो है, अब लड़कियों का वो दिन परते दिन समाज है बढ़ते जा रहा हैं, लड़की घट रही हैं, लड़के बढ़ता जा रहा हैं, अब आते हम लोग तो दिवा समरी को देख लेते हैं, तो summary of this poem, इस poem के summary को देखेंगे, I hope like that कि आपको बहुत अधिक समझ में आएगा, और ये जो message देना चाहरी है, संदेज देना चाहरी है हम दोनों को, वो संदेज भी आप समझ जाएंगे, इस कमिता के साथ साथ सिर्फ कमिता को ही नहीं समझना है, examination में ही उत्तर नहीं करना है अपने जीमन को भी समझना है, और इस poem के मात्रयम से क्या कहना चाहरी है, मुले वहाँ चीज़ कहना चाहरी है, विलेबल चीज़ कहना चाहरी है, important बात कर रही है, उस इसको देखेंगे, the speaker in the poem is an unwanted girl, इस poem की speaker है वो unwanted girl है, जिससे आप नहीं चाहरा है धर में, वही लड़ी क की आवाज है, वही उसी की शवाल है, who was destroyed before she was born, और जनल होने से पहले ही उससे आप destroyed कर देते हैं, यहीं मार देते हैं, she is speaking to her mother, अपने मा से कह रही है, क्या कह रही है, the girl tells her mother how she destroyed her, कैसे हम इस दुनिया से दफार तुम कर देती हो, कैसे बरबाद कर दी, यह सवार उस तर की, अपने गर्ड की है, the doctors told her that the baby would be a girl, बस इसी निये तुम परवाद कर दी, की डॉक्टर साब ने बोला की यही लड़की है, इसी निये तुम ने, बस इतनी शी बात, और इतनी बड़ी, परिना, इतना बड़ा result, और इस दुनिया से destroyed कर दी, इस दुनिया से दुनिया कर दी, because the girl was unwanted, और इसलिए, क्योंकि हम unwanted है, तुम्हारी चाहत थी कि पुत्र पैदा हो, बेचा पैदा हो, उस जगह पे बेटी हो गई, तो हम unwanted हो गए, बस unwanted हो गए, इसलिए मुझे destroyed कर दी, the mother already had one daughter, क्योंकि तुम ये कही कि, already मुझे बेटी है, अब मुझे बेटी नहीं चाहिए, बस एक बेटी है, दुबड़ा बेटी नहीं चाहिए, तो ये difference, के कारण मुझे तुम इस दुनिया से destroyed or spoiled कर दी, the doctors gave an injection to kill the girl, और दोटर के पास ले ले ही, hospital, वो एक मरने की injection दे दिया, और हम मड़ गए, the mother did not even care to look at the girl, और mother ओज मा के सी, उसके अंदर एक छोटी सी संबेदला का आंसम पैदा नहीं हुआ, और अपने गर्द में मरते हों बच्चों को कैसे सहां कर ली, कैसे परतास कर ली, after the girl was destroyed, everyone was happy, जैसे ही पता चला समाज के लोगों को, भड़िवार के लोगों को, आसपास के लोगों को की, अब वो इस दुनिया में नहीं है, समाज हो गई, तो सब भो खुश हो जाते हैं, वे happy, आरे वाँ, happy हो जाते हैं, the murdered child asked her to look for her in vain, because she was lost forever, अरे तुम सदा के लिए इस दुनिया से मिटा दिये, इस दुनिया में वो आई भी नहीं थी, वो एक शुंदर लड़की ना बन सके, एक शुंदर मा ना बन सके, तुमने तो वो अन्याई कर दिया, जो साइब इस एक जर्म क्या, साथ जर्म में उसकी कहीं कोई माफी नहीं है, तुमने तो ऐसा अन्याई कर दिया, एक शुंदर मा बनने से बंचित कर दिया, एक शुंदर इससे पहले ही उसे तोड़के ट्विट डा लिए। इसको चाहते थे कि इस दुनिया में हमें भेजना लेकिन तुम तुम ने हमें इस दुनिया में आने से पहले ही रोग दिया। लेकिन तुमने तो इस दुनिया के खिलाफ, इस दुनिया के मरजी, उसके विल के खिलाफ तुमने काम किया। तो यह unwanted voice, dear students, यह beautiful message given by Sujata, but again thank you Sujata, तुमने यह इस तरह की जो संबेदना, इस तरह की शंदेश, हम समों तक समाज में पहुंचाने का जो परियास इस दुनिया के माथिम से की हो, इसके लिए आपको पुना, पुना, बहुत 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 धने बाद, very important poem written by Sujata, but voice of the unwanted girl, यह, this is burning issue in the society, इस लिए समाज के जो लोग है, इस poem को पड़के, this is not only important for the students, and for those students who are going to appear in the examination, it is important for all and all, in this entire surface, on this entire surface, it is very essential for teachers, students, and all